जय हिंद दोस्तों, मैं Abhishek Patel ReEducation IAS Academy पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, बरसों के इंतजार के बाद आज उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड की तरफ से एक विज्ञप्ति जारी हुई, जिसमें कुल 9534 रिक्त पदों के लिए भर्ती होनी है, जिसमें 9534 कुल रिक्त पदों के लिए भर्ती होनी है, जिसमें से कि 9027 पद, जिसमें 9027 पद केवल किसके लिए हैं? केवल सब इंस्पेक्टर एसआई के लिए 9027 पद हैं। चार सौ चौरासी पद जो हैं वो प्लाटून कमांडर पीएसी के लिए है और उसमें से 23 पद जो है वो अग्निशमन द्वितीय अधिकारी के लिए है, जिसमें 23 पद क्या है? अग्निशमन द्वितीय अधिकारी के लिए। इसमें एक बात और जानने लायक है कि जो एसआई के लिए, एसआई की के रिक्त पद है उसको मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट इसके लिए पात्र हैं, लेकिन प्लाटून कमांडर पीएससी और अग्निशमन द्वितीय अधिकारी के लिए केवल मेल कैंडिडेट ही पात्र होंगे। ठीक है, और इन पदों को एकदम श्रेणी वाइज देखें कि कुल कितने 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 पद किस किस वर्ग के लिए है, तो हम देखेंगे कि जनरल अर्थात अनारक्षित वर्ग के लिए कुल 3613 पद हैं और ईडब्ल्यूएस के लिए 902 पद हैं, ओबीसी के लिए 2437 पद और 1895 पद एससी के लिए और कुल 180 पद एसटी के लिए रिजर्व है। और इसमें हम महिलाओं की यदि संख्या देखें तो महिलाओं के लिए कुल 1805 पद रिजर्व हैं। जो यूपीएसआई की एसआई की जो कुल 9027 सीटें हैं उसमें से 1805 सीटें महिला के लिए रिजर्व हैं, बाकी अलग-अलग वर्गों के लिए अलग-अलग सीटें रिजर्व हैं। लेकिन फिर भी ये 9027 एक बहुत बड़ी मात्रा होती है, क्योंकि हाल फिलहाल के में देखें तो इतनी सीटों के लिए अभी वैकेंसी नहीं आई हुई है। और दूसरे जो पद हैं उनको देखें तो दूसरा है प्लाटून कमांडर का। प्लाटून कमांडर के लिए जो कुल चार सौ चौरासी पद हैं उसमें अनारक्षित वर्गों के लिए कुल एक सौ चौरानवे सीट है, अनारक्षित वर्ग के लिए एक सौ चौरानवे और ईडब्ल्यूएस के लिए 48, ओबीसी के लिए 131 पद है और 101 पद है एससी के लिए और 10 पद है एसटी के लिए 10 पद रिजर्व है। और इसको फीमेल नहीं भर सकते हैं तो फीमेल के लिए इसमें सीटों की संख्या 0 है। ठीक है, और अगला हमारा है अग्निशमन द्वितीय अधिकारी। अग्निशमन द्वितीय अधिकारी के लिए अनारक्षित वर्गों में जो सीटों की संख्या है वो 10 है, ईडब्ल्यूएस के लिए 2 सीटें, ओबीसी के लिए 6 सीटें और एससी के लिए कुल 5 सीटें हैं, लेकिन एसटी के लिए इसमें सीटों की संख्या 0 है। कुल मिला के 23 पद जो हैं, 23 पद ये अग्निशमन के लिए हैं, ठीक है। और यदि हम देखें ये फॉर्म अब कब से भरा जाएगा, फॉर्म भरने की जो तारीख है वह एक अप्रैल से हमारा ये फॉर्म भरा जाएगा। फॉर्म हमारा फॉर्म जो है वो एक अप्रैल से भरा जाएगा और लास्ट डेट हमारा फॉर्म भरने का होगा वो तीस अप्रैल होगा। तीस अप्रैल बारह बजे तक हमारा फॉर्म भरा जाएगा एक अप्रैल से, और फॉर्म भरने का जो लास्ट डेट होगा वो तीस अप्रैल रात्रि के बारह बजे तक यह भरा जाएगा। और आवेदन शुल्क जो है वो OBC, SC, ST, general, male, female सबके लिए जो है चार सौ रुपये निर्धारित है, किसी के लिए इसमें रियायत नहीं है। और आग, आगे देखें अर्हताएँ, तो इसमें सबसे बड़ी अर्हताएँ हैं शिक्षा की। शिक्षा के लिए इसमें है अर्हता कि सभी कैंडिडेट के लिए अगर एसआई के लिए वो फॉर्म भर रहे हैं तो एसआई के लिए अगर वो फॉर्म भर रहे हैं तो स्नातक की उपाधि उनके लिए ज़रूरी है। तीस अप्रैल तीस अप्रैल से पहले उनके पास स्नातक का रिजल्ट उनके हाथ में हो, वही कैंडिडेट इसके लिए पात्र होंगे। और बाकी जो अग्निशमन द्वितीय अधिकारी के लिए है उसके लिए क्या है, विज्ञान, ठीक है, विज्ञान वर्ग में स्नातक होना जरूरी है, विज्ञान वर्ग में स्नातक होना जरूरी है। जबकि एसआई और प्लाटून कमांडर पीएससी के लिए किसी भी किसी भी वर्ग से आप स्नातक होंगे तो आप फॉर्म भरने के लिए पात्र होंगे, लेकिन अग्निशमन द्वितीय अधिकारी के लिए आपको विज्ञान वर्ग में स्नातक होना जरूरी है, ठीक है। इसमें साफ साफ लिखा है कोई भी अपीयर्ड या अपीयरिंग कैंडिडेट इस फॉर्म के लिए पात्र नहीं होगा, ठीक है। और अधिमानी अर्हताएं क्या हैं, वैसी अर्हताएं होती हैं, इसमें इनका नंबर कुछ नहीं जुड़ेगा, लेकिन यदि दो कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके नंबर बराबर हैं तो यदि इनमें से कोई कुछ भी वो किया, चाहे वो ओ लेवल का कंप्यूटर का कोर्स किया हो, ओ लेवल कंप्यूटर का कोर्स किया हो, या उसके पास प्रादेशिक सेना में न्यूनतम दो वर्षों की अवधि के लिए सेवा उसने की हो, या वो एनसीसी का बी प्रमाण पत्र उसके पास हो, तो उसको वरीयता दी जाएगी। लेकिन अधिमानी अर्हताओं की का कोई भी नंबर इसके लिए निर्धारित नहीं है, ना तो कोई नंबर इसमें जुड़ेगा। आयु की यदि सीमा देखें तो मिनिमम आयु इक्कीस वर्ष है, ठीक है, मिनिमम आयु जो है इक्कीस वर्ष है और अधिकतम अट्ठाईस वर्ष। ये क्या है, जनरल कैंडिडेट के लिए क्या है, मिनिमम इक्कीस वर्ष और मैक्सिमम अट्ठाईस वर्ष। कहने का मतलब यह है कि जनरल कैंडिडेट एक जुलाई उन्नीस सौ तिरानवे से पहले ना पैदा हुआ हो और एक जुलाई दो हज़ार के बाद का पैदा हुआ ना हो, ठीक है। लेकिन इसमें एससी, एसटी और ओबीसी के लिए पाँच साल का रिलैक्सेशन दिया गया है, पाँच साल का रिलैक्सेशन दिया गया है, अर्थात अट्ठाईस में पाँच अगर हम जोड़ेंगे तो ये तैंतीस वर्ष के अगर कोई होगा तो वो भी फॉर्म भर सकता है। ये किसके लिए है, एससी, एसटी, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस के लिए पाँच साल की जो छूट है ये नहीं दी गई है, ठीक है। आगे हम देखें कि और जानकारी क्या है। चरित्र प्रमाण पत्र इसके लिए अभी ज़रूरत नहीं है। वैवाहिक स्थित, इसमें यह कहा गया है कि वो भी व्यक्ति पात्र होगा जिसकी केवल एक पत्नी हो, यदि विवाहित हो, यदि उसके पास दो पत्नियां दो से अधिक है तो वो पात्र नहीं होगा। वही चीज़ें स्त्री के लिए है, यदि उसकी शादी किसी ऐसे व्यक्ति से हुई जिसके पास एक पत्नी और भी है तो भी इसके लिए पात्र नहीं होगा। शारीरिक स्वास्थ्य ये सब नहीं। भर्ती प्रक्रिया ऑनलाइन लिखित परीक्षा, ठीक है। भर्ती प्रक्रिया यदि हम देखें तो ये पिछली बार की तरह ऑनलाइन ही होगा, ठीक है। कई चरणों में होगा, नॉर्मलाइजेशन होगा और क्या होगा, इसमें माइनस मार्किंग नहीं है, माइनस मार्किंग इसमें नहीं है, माइनस मार्किंग नहीं है। लेकिन कुल 400 अंकों का ये पेपर होगा जिसमें समान हिंदी के कुल 40 प्रश्न होंगे, ठीक है। 40 प्रश्न, 40 प्रश्न इसके भी होंगे, मूलभूत संविधान के 40 प्रश्न होंगे, मैथ के होंगे आपके 40 प्रश्न और आपकी रीजनिंग के भी 40 प्रश्न होंगे। और इन सब में आपको अलग अलग विषयों में समान हिंदी या सामान्य ज्ञान जिसमें आपका संविधान भी है, मूलविद भी है, इन सब में अलग अलग पैंतीस प्रतिशत अंक, पैंतीस प्रतिशत अंक सभी में अलग अलग लाना अनिवार्य है पास होने के लिए। और कुल पचास प्रतिशत अंक, कुल पचास प्रतिशत अंक आपको लाना होगा, ओवरऑल पचास प्रतिशत अंक पास होने के लिए लाना होगा, लेकिन इसमें माइनस मार्किंग नहीं है, ठीक है। और पूरा जो पेपर है, या पेपर आपका पूरा पेपर दो घंटे का है, ठीक है, पूरा पेपर दो घंटे का है। और मैंने पहले बताया नॉर्मलाइजेशन होगा क्योंकि कई पालियों में पेपर होगा, जितनी ज़्यादा संख्या होगी उतनी ज़्यादा पालियों में होगा। और इसमें यदि और देखिए कि इसमें और कुछ है, यहाँ देखिए लिखा पैंतीस परसेंट आपको अलग अलग विषय में और ओवर ओवरऑल आपको पचास प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है, ठीक है, पचास प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है। और इसमें ऊंचाई मतलब आप कैंडिडेट कितना लंबा हो, इसमें न्यूनतम एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर है, इसमें किसी को कोई रियायत नहीं है। यदि आप एसटी हैं, एसटी के लिए 160 सेंटीमीटर है, लेकिन जनरल ओबीसी एससी के लिए वो कैंडिडेट की लंबाई एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर और एसटी के लिए 160 सेंटीमीटर है। और सीना जो है, सीना मिनिमम 79 और फुलाने के बाद चौरासी सेंटीमीटर, मतलब कुल पाँच सेंटीमीटर उसका सीना फूलना चाहिए, ठीक है। मिनिमम 79 और फुलाने के बाद एक सौ चौरासी, ठीक। और जो एसटी के लिए है वो मिनिमम 77 है और फुलाने के बाद बयासी, ये दोनों क्या है, मिनिमम है। और यदि देखें इसमें महिला की, महिला के लिए लंबाई जो दिया गया है वो है एक सौ बावन सेंटीमीटर, ठीक है। महिला जो हो एक सौ बावन सेंटीमीटर की कम से कम हो, और यदि वह अनुसूचित वर्ग की है तो उसके लिए एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर निर्धारित है। और महिला का वजन कम से कम 40 किलो होना चाहिए। ये हो गई आपकी अर्हताएँ, आप की लंबाई, आप कितना सीना फुला रहे हैं, और महिलाओं के लिए लंबाई कितनी है एक सौ बावन सेंटीमीटर, और एससी अगर एसटी है वो तो उसके लिए एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर है, ठीक है। 40 किलोग्राम से महिला कम नहीं होना चाहिए। तो ये वैकेंसी मुझे लगता है कि बहुत जल्दी ही पूरी की जाएगी, क्योंकि आगे चुनाव है, इसलिए आप सभी से निवेदन है कि पूरी तत्परता के साथ इसमें लग जाएं। जहां भी उनके लिए उपयुक्त स्थान हो, ऑफलाइन या ऑनलाइन, वे कोचिंग शुरू कर दें। बाकी दौड़ना भागना अभी थोड़ा रोक दें, क्योंकि दौड़ भाग के लिए अभी समय पूरा है, लेकिन 50% अंक काफ़ी होता है आपके पास होने के लिए, और उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा, बहुत ही कड़ी मेहनत करनी होगी। और इसमें आगे अगर देखें तो इसमें यही दिया है कि किसमें कितनी छूट है, तो ये सब चीज़ें मैंने पहले ही बता दी कि 5 वर्ष की आयु में छूट है। लेकिन यहाँ पे देखिए ई डब्ल्यू एस के लिए दस परसेंट सीटें रिजर्व तो हैं, लेकिन आपको आयु में कोई छूट नहीं मिली है, ठीक है। और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि आपको छूट तभी मिलेगी जब आपके पास निवास प्रमाण पत्र और जाति प्रमाण पत्र होगा। और वह निवास प्रमाण पत्र और जाति प्रमाण पत्र क्या होना चाहिए, वो विद इन टाइम लिमिट वो होना चाहिए मिनिमम। मैं आपको बताऊं कि एक मिनट, हाँ यहाँ देखिए प्रमाण पत्र के बारे में जानकारी दिया है। इसमें कहा है कि मूल निवास प्रमाण पत्र आवेदन पत्र जमा करने की तिथि से पूर्व निर्गत हो, मतलब जो निवास प्रमाण पत्र हो जिस दिन आप फॉर्म भर रहे हैं उससे पहले बना हुआ होना चाहिए। लेकिन जो अन्य पिछड़े वर्ग के लिए जाति प्रमाण पत्र है वह एक अप्रैल दो हज़ार बीस, एक अप्रैल दो हज़ार बीस के बाद का बना हो, लेकिन जिस दिन वो भर्ती के लिए आवेदन कर रहा है उससे पहले या 30 अप्रैल जो लास्ट डेट है 30 अप्रैल 2021 के पहले का बना हो। मतलब आपके लिए मूल निवास प्रमाण पत्र के लिए पहले बनने के लिए कोई वैधता नहीं है, लेकिन जो जाति प्रमाण पत्र हो वह 1 अप्रैल 2020 के बाद, बाद बना हो और 30 अप्रैल 2021 से पहले बना हो। यदि आप 30 अप्रैल के पहले फॉर्म भर रहे हैं तो वह आपका जो जाति प्रमाण पत्र होगा जिस डेट को आप फॉर्म भर रहे हैं उससे पहले बना होना चाहिए, ठीक है। तो इतनी जानकारी थी आपकी एसआई की जो वैकेंसी आई है उसमें आपके लिए क्या-क्या चीज़ें अनिवार्य हैं और परीक्षा का पैटर्न क्या है, क्या नेगेटिव मार्किंग है कि नहीं है, इन सभी बातों को मैंने पूरे विस्तार के साथ विवरण किया। और यदि आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इसको लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। Thank you, धन्यवाद।